गुड इवनिंग चिल्ड्रन मैं आपकी हिंदी टीचर दीप्ति। तो आज हम हिंदी क्लास में हिंदी बुक पढ़ने वाले हैं। सभी अपने हिंदी बुक निकालो और पेज नंबर और पेज नंबर ट्वेंटी निकालो, पेज नंबर ट्वेंटी। तो आज हम पेज नंबर ट्वेंटी करने वाले हैं। तो सभी अपना पेज बुक निकाल के पेज नंबर ट्वेंटी निकालो। पेज नंबर ट्वेंटी में पहले हम इसको रीड करने वाले हैं, ठीक है, पढ़ने वाले हैं। यहाँ में लिखा हुआ है बोलिए और अंतर समझिए। अ में जब आ की मात्रा होगा तो क्या हो जाएगा? आ का आ की मात्रा हो जाएगा। अ में जब आ की मात्रा हो जाएगा तो वो क्या बन जाएगा? आ, है कि नहीं? अ में जब आ की मात्रा आ जाए तो आ हो जाता है। उसी तरह से हम जौ, जौ में जब आ की मात्रा आए तो जौ में जब ये जौ है, जौ में जब आ की मात्रा आएगा तो ये क्या हो जाएगा? जा। ब, ब में जब आ की मात्रा बिठाएँगे, जब आ की मात्रा आएगा तो ये होगा बा। म में जब आ की मात्रा आए तो ये हो जाएगा ये माँ। जौ में आ की मात्रा जा, ब में आ की मात्रा बा, म में आ की मात्रा मा। जौ में आ की मात्रा जा, ब में आ की मात्रा बा, म में आ की मात्रा मा। उसी तरह से अब हम शब्द पढ़ेंगे। ज ल जल, ज ल जल, ज ल जल, मगर ज में जब आ की मात्रा आएगा तो उसके बाद क्या हो जाएगी? जा। जा ल जाल, ज में आ की मात्रा जा ल जाल, ब ल बल, ब में आ की मात्रा बा ल बाल, म न, म में आ की मात्रा मा न मान, ज में आ की मात्रा जा ल जाल, ब में आ की मात्रा बा ल बाल, म में आ की मात्रा मा न मान, जाल बाल मान। उसके बाद जिस तरह से मैंने ये रीड किया उसी तरह से आपको भी घर में अपने मम्मी पापा के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ ये रीड करना है। फिर हम ये नेक्स्ट हम नंबर वन करने वाले हैं। बताइए और एक शब्द में उत्तर दीजिए। यहाँ में एक प्रश्न दिया हुआ है और इसका उत्तर आपको सिर्फ एक शब्द में, सिर्फ एक शब्द में आपको इसका उत्तर लिखना, ठीक है। आसमान पर क्या छाया? आसमान पर क्या छाया? उस दिन हमने क्या कविता पढ़ा था ना, काला बादल आया। कविता का नाम क्या था? काला बादल आया। तो यहाँ में प्रश्न पूछा गया कि आसमान पर छाया, आसमान पर क्या छाया? क्या छाया था आसमान पर? बादल। क्या छाया था आसमान पर? क्या छाया था? काला बादल। तो यहाँ पर हम सिर्फ एक शब्द में लिखने के लिए कहा गया, इसलिए हम यहाँ में केवल क्या लिखेंगे? बादल। एक शब्द में लिखने के लिए कहा, इसलिए हम केवल बादल लिखेंगे, ठीक है। यहाँ में आप लिखो ब में आ की मात्रा, थोड़ा सा अच्छी तरह से लिखो, ब, ब, ब में आ की मात्रा बा, द, ल, बादल बादल बादल। हम्म आसमान पर क्या छाया? बादल। वैसे तो काला बादल था, मगर यहाँ में कहा गया कि सिर्फ़ एक शब्द में लिखो मतलब एक ही वर्ड्स, एक शब्द मतलब एक वर्ड में लिखने के लिए कहा गया इसलिए हमने केवल बादल लिखा, ठीक है? नाव चलाकर कौन नाचा? नाव चलाकर कौन नाचा? कौन नाचा था नाव चलाकर? मैंने समझाया था ना कविता, नाव चलाकर कौन नाचा? यहाँ में दिया हुआ है, नाव चलाकर राजा नाचा। कौन नाचा? नाव चलाकर राजा नाचा। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? राजा। नाव चलाकर कौन नाचा? र में आ की मात्रा रा, ज में आ की मात्रा जा, राजा। नाव चलाकर कौन नाचा? राजा। पहला प्रश्न क्या था हमारा? आसमान पर क्या छाया? आसमान पर क्या छाया? बादल। नाव चलाकर कौन नाचा? राजा नाचा, है कि नहीं? फिर हमें ये था हमारा प्रश्न एक, अभी हम प्रश्न दो करेंगे। चित्र के सही नाम पर टिक, सही का चिन्ह लगाइए। हाँ, टिक के सही नाम पर सही का, ये टिक का मतलब सही, सही का चिन्ह हमको लगाइए, लगाना है। ये चित्र है, यहाँ हमें कुछ चित्र दिया हुआ है और चित्र को देखकर हमको सही नाम पर टिक लगाना है। ये किसका चित्र है? ये चित्र है किसका? बाजा, राजा, खाजा। किसका चित्र है ये? राजा का, इसलिए राजा में टिक दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे ये, ये क्या चित्र है? किसका चित्र है ये? तारा का चित्र है कि नारा का? ना तार। तारा, नारा, तार। क्या है ये? किसका चित्र है ये? तारा। स्टार को क्या कहते हैं? तारा कहते हैं। तो तारा में टिक लगे है। स्टार को क्या कहते हैं? नारा भी नहीं कहते, तार भी नहीं कहते, स्टार को S T A R star, star को तारा कहते हैं हिंदी में। फिर ये किसका चित्र है? क्या चित्र है ये? राजा का चित्र है कि गाजर का चित्र है कि छाता का चित्र है? किसका चित्र है ये? छाता। तो आप लोग ये छाता में टिक मार्क लगाइए, ठीक है। ये किसका चित्र है? छाता। राजा का भी चित्र नहीं है, गाजर का भी चित्र नहीं है, छाता का चित्र है, इसलिए हम छाता में टिक मार्क लगाएँगे। फिर नेक्स्ट है हमारा, ये क्या चित्र है? किसका चित्र है ये? गाजर का चित्र है कि टमाटर का, क्या बाजा? किसका? ये चित्र है हमारा टमाटर, तो टमाटर का आगे टिक लगाना है। समझ में आया ना आपको? ये चित्र है राजा का, इसलिए राजा का पहले से टिक लगाया हुआ है। फिर ये चित्र है तारा का, तारा, तारा कहते हैं कि नहीं? चाँद तारा, ये है तारा।
तारा में टिक लगाना है। नारा भी नहीं कहते, तार भी नहीं कहते, तारा, इसलिए चाँद सितारे तारा, तो तारा में हमने टिक लगाया। फिर ये छाता का चित्र ले, छाता में टिक मार, टमाटर का चित्र ले, टमाटर में टिक मार। तो डियर चिल्ड्रन, आपको क्या करना है, इस पेज को आज के पर ये पेज नंबर ट्वेंटी को अच्छी तरह से रीड करना है अपने मम्मी पापा के साथ, कोई भी एक के साथ रीड करो, उनकी हेल्प लेकर रीड करो। फिर इस पेज को अपने बुक में करना है। क्या करना है आपको, इस पेज को अपने बुक में करना है। इस पेज को आप अपने बुक में करोगे, बुक में करने के बाद क्या करोगे, ये जो कविता है हमारा काला बादल आया, इस कविता को काला बादल आया कविता को, इस कविता को अपने कॉपी में लिखना है। याद रखो कि काला बादल आया, आज आप, आज का आपका होमवर्क है कि काला बादल आया कविता को, इस कविता को सुंदर अक्षरों में अपने कॉपी में लिखना है और इस पेज को, पेज नंबर ट्वेंटी को, पेज नंबर ट्वेंटी को अपने बुक में लिखना है, ठीक है। ओके, आज के लिए इतना ही, thank you.